नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने निसोरा का पेड़ लेकर हाजिर हुआ हूँ। ये जो आप सामने देख रहे हैं, यह वृक्ष निसोड़ा का है। दोस्तों, आयुर्वेद की दुनिया में निसोड़ा का बहुत डिमांड है, बहुत मांग है। तो दोस्तों, हर तरह की जड़ी बूटी की तरह निसोड़ा को भी एक जड़ी बूटी के कैटेगरी में माना जाता है और इसका आयुर्वेद में बहुत ही महत्व है। तो आओ दोस्तों, आज हम इसी वृक्ष के फायदे के बारे में जानेंगे कि यह किन किन रोगों में फायदेमंद है। और ये देखिए दोस्तों, ये निसोड़ा का पत्ता है। दोस्तों, निसोड़ा के पत्ते का काढ़ा बनाकर भाप लेने से नाक और गले के अंदर जमे हुए कफ बिल्कुल साफ हो जाते हैं और सर्दी खांसी में भी बहुत लाभदायक है, आराम मिलता है। और दोस्तों, निसोड़ा के कोमल कोमल पत्तों को पीसकर फोड़ा फुंसी पर बांधने से घाव जल्दी भर जाता है। और भी दोस्तों इसके फायदे हैं। अगर किसी पुरुष को प्रमेह रोग है या फिर किसी स्त्री को लिकोरिया रोग है, लिकोरिया माने स्त्रियों को जो सफेद पानी की शिकायत होता है उसे लिकोरिया कहते हैं। और प्रेम प्रमेह माने होता है धातु रोग, जैसे किसी पुरुषों को धातु गिरता है। तो दोस्तों, आयुर्वेद ग्रंथ के अनुसार यह स्त्री पुरुष दोनों के लिए काफी फायदेमंद है। इसके कोमल कोमल पत्ते को लेकर पीसकर उसका रस निकाल ले करीबन 20 एम एल या फिर ज्यादा से ज्यादा 40 एम एल तक, और उस जूस को सुबह खाली पेट लगातार 40 दिन तक पिए तो यह फायदा हो, इससे फायदा होगा। लिकोरिया भी ठीक हो जाएगा और धातु रोग भी ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों, इसके इतने ही फायदे नहीं, इसके और भी फायदे हैं। मैं फायदा और भी बताऊंगा। फायदा बताने से पहले एक बार आपको इस पेड़ का दर्शन और करा देना चाहता हूं। दोस्तों, यह पेड़ पूरे भारतवर्ष में मिलता है। यह पेड़ की ऊंचाई करीबन 40 से लेकर 50 फुट तक भी पाया जाता है। देख लीजिए दोस्तों, जिस पेड़ के नीचे मैं खड़ा हूं उस पेड़ की ऊंचाई करीबन 40 से 45 फुट तक है। और दोस्तों, आप ये जान लीजिए, इस मौसम में इसमें फूल और फल नहीं लगे हुए हैं और इस मौसम के बाद जो दूसरा मौसम आएगा उस मौसम में फूल खिलेंगे और फल लगेंगे। दोस्तों, फल फूल नहीं है, लेकिन मैं फलों के फायदे के बारे में भी आपको बता दे रहा हूँ। ध्यानपूर्वक आप सुनिए, समझिए। दोस्तों, निसोरा का फल बैर के जैसा होता है, खाने में मीठा होता है और कच्चा खाने पर कसैला लगता है। पके हुए निसोरा, पके हुए निसोरा के फल में बहुत लसार होता है, चिकनापन होता है, जैसे सीना में जमा हुआ कफ होता है, उसी तरीके से, उसी तरह से निसोड़ा का फल दबाने पर उसमें लसलसा पदार्थ निकलता है, जिसे कैल्शियम फास्फोरस कहा जाता है। दोस्तों, यह निसोरा का फल जो है उसे सुखाकर उसका पाउडर बनाकर मिश्री या चीनी मिलाकर रख लीजिए। सुबह शाम आपको 10-10 ग्राम दूध के साथ सेवन करना है।
तो दोस्तों, अगर आप निसोरा के फल के चूरन इस्तेमाल करेंगे, खाएँगे, उपयोग करेंगे तो आपके कमर में ताकत आएगा। आपके पतले धातु जो है वो गाढ़े हो जाएँगे, कैल्शियम बढ़ेगा, हड्डी के अंदर अगर दर्द होता है तो वो दर्द भी धीरे धीरे ठीक हो जाएगा। दोस्तों, मर्दानगी बढ़ाने का सबसे अच्छा आयुर्वेदिक जड़ी बूटी माना जाता है इसे। तो दोस्तों, जंगल में रहने वालों के लिए यह एक तरह से अमृत है। बहुत से लोग दोस्तों इसके फल के अचार भी बनाकर सेवन करते हैं। दोस्तों, इसके फ़ायदे इतने ही नहीं, और भी फ़ायदे हैं। अब मैं आपको इसके छाल के बारे में बताऊँगा। दोस्तों, ये जो सूखे सूखे छाल देख रहे हैं, ये पेड़ की छाल है। दोस्तों, पेड़ से छाल इस तरह से निकाल लीजिए और निकालने के बाद इसे पानी में पकाइए। पकाने के बाद जो इसका काढ़ा बनेगा, उस काढ़े से कुल्ला करने से, कुल्ली करने से दांतों के अंदर दर्द है वो बिल्कुल शांत हो जाएगा और मसूड़े भी मज़बूत होंगे, दांतों के अंदर कीड़ा होगा, वो मर जाएगा। तो दोस्तों, अगर छाल नहीं मिलते हैं तो पत्तों का भी काढ़ा बनाकर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देख लीजिए दोस्तों, ठीक से पहचान लीजिए। सर्दी, खांसी, जुकाम के लिए बहुत ही बेस्ट आयुर्वेदिक दवाई है यह। और दोस्तों, आँखों के अगर, आँखों के अंदर अगर कोई प्रॉब्लम है, आँखों में लाली है, जलन है तो निसोड़ा का इसे कोमल कोमल पत्ते तोड़कर इसे पीस कर आँखों के ऊपर छोपने से आँखों के अंदर फ़ायदा होता है। ये देखिए, ये कोमल पत्ते हैं, ये निसोड़ा के। और धात लिकोरिया में भी इसी तरीके के पत्ते को इस्तेमाल करेंगे तो बहुत ही अच्छा होगा, बेस्ट होगा। तो दोस्तों, आज की महत्वपूर्ण जानकारी मैं यही समाप्त करता हूँ। अगर मेरा जानकारी आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic.